लोग मिल करके इस question की depth में चलेंगे और deeply समझने की कोशिश करेंगे कि इस question का क्या answer है वो question है कि हमेशा motivated कैसे रहे तो इससे पहले कि इस question की हम depth में चले मैं आपको बताना चाहूँगा एक ऐसी study के बारे में जो बहुत ही interesting है वो ही थी Columbia University में 1998 में एक professor ने study को किया जिसमें के बहुत सारे बच्चे थे जो की सारे fifth standard के थे और उनको puzzles थी बहुत तरह तरह की solve करने थी उसमें से कुछ puzzles बहुत ही मुश्किल थी कुछ बहुत ही असान थी उसके बाद में जब उन बच्चों ने उन पुजल को solve किया तो उसके बाद में सबी बच्चों को एक ही बात कही गए कि आपने बहुत अच्छा किया बस यहां पर एक छोटा सा फर्द था आदे बच्चों को उन्होंने कहा कि आपने इतना extraordinary इसले पफॉर्म किया क्योंकि आप बहुत ही जादा intelligent हो और बाखी के जो आदे बच्चे थे उनको कहा गया कि आपने जो इतना extraordinary परफॉर्म किया उसकी वज़े थी आपका hard work फिर उसके बाद में दुबारा से इन सब बच्चों को कुछ पजल्स दी गई कुछ देर बाद ही वो बच्चे बोर रोगे दूसरी तरफ से वो बच्चे जिनको कहा गया था कि आपने इतना extraordinary performance ने किया क्योंकि आपने hard work किया उन्होंने सिर्फ आसान puzzles को attempt नहीं किया बलकि मुश्किल से मुश्किल puzzles को भी attempt किया और solve किया फिर उसके बाद में जब पूरी study complete हुई तो उन बच्चों से पुछा गया कि किसको जादा मज़ा आया इसको करने में तो वो बच्चे जिनको कहा गया था कि आप बहुत intelligent हो उनको मज़ा नहीं आया यानि कि वो motivated नहीं थी और वो बच्चे जिनको कहा गया था कि जो भी आपने किया वो अपने hard work की वज़े से किया उन्होंने ना सिर्फ अच्छा perform किया बन्कि वो end तक motivated भी थे और उनको मज़ा भी आया अभी study जिसके बारे में मैंने आभी आपनों को बताया ये इतनी interesting इसलिए है क्योंकि जिस तरीके से हम सोचते हैं हमारे thought pattern को challenge करती है हम क्या सोचते हैं कि अगर हम parents हैं या हम teachers हैं और अपने बच्चों को हम बुलेंगे कि आप बहुत intelligent हो आप बहुत smart हो तो वो अच्छा perform करेंगे लेकिन इस study में exact उसका opposite निकल कर गया है तो इस study में जो facts reveal हुए उसको समझने के लिए हमको एक concept को समझना पड़ेगा जिस concept को कहा जाता है Locus of Control वो क्या है कि जिन बच्चों को कहा लिया कि आप बहुती smart हो बहुती intelligent हो उनका जो Locus of Control था वो उनके अंदर नहीं था उनके बाहर था Locus का मतलब है center of control मतलब कि अगर वो smart है अगर वो intelligent है तो इसमें उनका खुद का कोई रोल नहीं है वो उनके control से बाहर है दूसी तरफ से जिन बच्चों को कहा गया कि जो भी आपने अचीफ किया वो अपने hard work की विज़े से अचीफ किया उनका जो Locus of Control था वो उनके अंदर था यानि कि hard work पूरी तरह से उनके खुद के हाथ में था कि अब उनके उपर है कि वो कितना hard work करते है और ये सिर्फ study में निकल कर दे नहीं आया है इस तरह की और भी बहुत सारी studies हुई है बहुत सारी research हुई है जहां पर exact यहीं चीज निकल कर दे आया है कि अगर हम खुद को हमेशा motivated रखना चाहते है तो उसका सिर्फ एक तरीका है कि जो control है वो पूरी तरह से हमारे अपने हाथ में होना चाहिए तो अब समयने की कोशिश करते है कि ऐसा क्या होता है कि जो control है वो हमारे हाथ से चला जाता है और ऐसा क्या होता है जब control हमारे हाथ में आगा जाता है जब भी हम external factors की बात करते है कि मैं यह नहीं कर बारा इस वज़े से उस वज़े से उस वज़े से जो कि मेरे कंट्रोल से बाहर है तो हमारे हाथ से कंट्रोल चला जाता है लेकिन जब हम बात करते हैं कि हम exactly क्या कर सकते हैं जब हम अपनी capabilities के बारे में बात करते हैं तब कंट्रोल पूरी करह से हमारे हाथ में आ जाता है जब हमारा focus उन reasons पे नहीं होता है जिनकी वजह से हम वो नहीं कर सकते हैं बलकि उस ज़गे पर होता है जिस वजह से हम वो कर सकते हैं जो हम करना चाहते हैं तब हम अंदर से motivated होते हैं एक जाम्पल आप जिस भी field में हो उस field में कुछ लोग है जो top बैठे हैं आपके पास में दो options हो, एक आप बोल सकते हो, कि वो लोग, उनके अंदर कुछ special है, उनके अंदर कुछ extraordinary है, उनके अंदर को ऐसा talent है जो आपके अंदर नहीं है, या फिर उनकी किसमत है जिसकी वज़े से वो वहाँ पर बैठे है, या फिर उनके पास में कुछ था, किसी का support जिस वज़े से वो वहाँ पर है, अगर इसमें से ऐसा आपने कुछ भी बोला, तो आप फस गए, अब आप motivated नहीं रह सकते हैं उस काम को करने लिए जो आप काम कर रहे हो, क्योंकि आप control आपके हाथ से बाहर है, क्योंकि अब अगर आपके पास में वो है ही नहीं जो उनके विज़े से, तो अगर वो कर सकते हैं तो मैं भी कर सकता हूँ, उन्होंने भी मेरी ही तरह एक नहीं दिन कहीं न कहीं से शिरुआत करी थी, जहां से कि आज मैं शिरुआत कर रहा हूँ, तो मुझ में और उनमें अगर कोई फर्क है, तो बो सिर्फ एक है, वो है time का, क्याने वाले 10 साल बाद या 20 साल बाद मैं भी उन्हीं की जगे पर हो सकता हूँ, या उनसे भी आगे हो सकता हूँ, जहां पर आज वो है, तो आप कंट्रोल पूरी तरह से आपके हाथ में, तो हमारे पास में हमीशा ही दो options होते हैं, एक कि हम कंट्रोल को अपने हाथ से छोड़ द